रुकावट से हो तंग प्रिय तो कर लो ऐप चेंज प्रिय।
देख बिना ब्रेक। Download Tak app.
विधायक जी परेशान हैं क्योंकि इनकी बेटी इस सरकारी अस्पताल के मैटरनिटी वार्ड में भर्ती हैं, उसकी डिलीवरी होनी है। लेकिन आरोप है कि उस वक्त अस्पताल में एनेस्थीसिया के डॉक्टर ही नहीं थे। काफी इंतजार के बाद जब कोई व्यवस्था नहीं हो सकी तो विधायक जी अपनी बेटी को इलाज के लिए दूसरे अस्पताल में लेकर चले गए। विधायक जी का आरोप है कि उन्हें अपनी बेटी को ले जाने के लिए एम्बुलेंस भी नहीं मिली, जिसकी वजह से उन्हें अपनी ही गाड़ी में मरीज को ले जाना पड़ा।
लगे तो नौकरी कोटा ले जाओ, ऑपरेशन से बाल बच्चा होगा, सीपरी ले जाओ, तो एम्बुलेंस के लिए इनने कहीं तो वो भी नहीं आई गाड़ी भी, तो हम पूरा दिन परेशान रहा मैं। तो ये हालत हो रही है अस्पताल की, कोई डॉक्टर देखने वाला नहीं है, और ज़्यादा कहीं तो टाला टूली कर दे कि बाहर ले जाओ तुमके। तो मैं कहा बाहर साहब कोई जान पहचान नहीं है हमारी, गरीब है, कैसे ले जाऊंगा। तो मेरे साथ में, मेरी बच्ची के साथ में ये घटना हो रही, तो गरीबन का क्या हो रहा होगा। तो मेरा सरकार से कहना, कमलनाथ से जी क्या कर रहे हैं आपसे, सरकार नहीं पे चलाऊं तो क्यों चोरी कर रहे हैं आप जबरदस्ती? आप तो उठते ही विधायक गनते और कुछ नहीं कर रहे, विकास कोई नहीं है, अस्पताल पूरी फैल है। ये हालत हो रही है कांग्रेस की सरकार में, सिर्फ दलाली के अलावा कोई धंधा नहीं कर रहे।
हालांकि अस्पताल प्रबंधन bjp विधायक सीताराम आदिवासी के आरोपों को सिरे से खारिज कर रहा है। सिविल सर्जन के मुताबिक अस्पताल में पर्याप्त सुविधाएं उपलब्ध हैं, लेकिन विधायक जी ने अपने मन मुताबिक अपनी बेटी को यहां से रेफर करा लिया।
खुद फिर उस महिला के परिजनों से बात की, उनको समझाया वार्ड में जाके कि आप चाहें तो मैं दोबारा एम्बुलेंस बुलवा देता हूँ, लेकिन उन्होंने कहा अभी हम देखते हैं। जो है 4 बजे मैंने माननीय विधायक महोदय से खुद पर्सनली चर्चा की, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने बोले कैंप में जो डॉक्टर हमारे BLA Yadav साहब और वो जो गए थे एनेस्थीसिया वाले, बोले उनसे बात कर ली, उन्होंने कहा ठीक है हम कैंप से आने के बाद में देख लेंगे, या तो डिलीवरी या ऑपरेशन जो भी होगा वो उस समय करवा लेंगे। पेशेंट को कोई दर्द नहीं था, ऑब्जर्वेशन में था पेशेंट पूरी तरह से, कोई दर्द नहीं था, सिर्फ उसको सावधानी के तौर पे कि सीजर हो जाए, क्योंकि पहली प्रेगनेंसी में उसको परेशानी आई थी, मृत बच्चा था। 9:30 बजे वो जो है बिना मतलब जो है अस्पताल प्रबंधन की स्वीकृति के मना करने के बावजूद भी अस्पताल से वो ले गए।
फिलहाल निजी अस्पताल में विधायक जी की बेटी की डिलीवरी हुई, लेकिन इस घटना ने राज्य की स्वास्थ्य सेवाओं की पोल खोल दी है। वैसे Madhya pradesh में लगातार भाजपा की सरकार रही। जब कांग्रेस ने चुनाव लड़ा तो सड़क, बिजली, पानी, स्वास्थ्य, इन्हीं मुद्दों पर चुनाव लड़ा और जीता भी।
सरकार कांग्रेस की बन गई, लेकिन आम नागरिकों की सुविधाओं का वायदा करके सरकार बनाने वाली कांग्रेस और इसके मुख्यमंत्री बेहद बुनियादी जरूरतों के लिए भी सवालों के घेरे में आ गए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, MPतक।